Hello and welcome to our YouTube channel. O level का पेपर अब ख़त्म हो चुका है और आशा करता हूँ आप सभी का पेपर काफ़ी अच्छे से हुआ हो और ये कामना करता हूँ कि उससे भी अच्छा आपका परिणाम आए। बढ़ते हैं आज अपने लेक्चर की तरफ। थोड़ा सा माफ़ी चाहूँगा, मेरी आवाज़ में हो सकता है आपको थोड़ी दिक्कत महसूस हो क्योंकि स्वास्थ्य हमारा ख़राब है। आज का हमारा टॉपिक क्या है कि क्या ऐसी चीज़ें हैं जो हमें ध्यान देनी चाहिए o level का पेपर ख़त्म होने के बाद। तो सबसे पहले आप समझिए कि ये o level का जो कोर्स आप पढ़ते हैं इसको बनाया गया था आपकी जो स्किल्स है उनको अपग्रेड करने के लिए। इसका उद्देश्य ये नहीं था कि आप एक कागज़ का टुकड़ा पा जाएं और उससे कहीं पे जाके सरकारी नौकरी में लगा दें, ये इसका उद्देश्य बिल्कुल भी नहीं है। आप इसको गलत तरीके से ले रहे हैं। तो आपको क्या काम करना है, तो मैं आपका ध्यान दिलाना चाहूँगा इस कोर्स की तरफ कि अगर आपने o level की पढ़ाई तीन से चार महीने अच्छे से की है, ये उन लोगों के लिए वीडियो नहीं है जो एक दिन पढ़ के पेपर दिए हैं, अगर आप उनमें से आते हैं तो इस लेक्चर से आपको कुछ भी हासिल होने वाला नहीं है। अगर आपने एक महीने दो महीने भी पढ़ाई की है तो आप अगर एम वन पेपर दे रहे हैं तो आप एम एस ऑफिस या मैं कहूँ लिब्रे ऑफिस अच्छे से पढ़े होंगे। अगर एम टू पेपर दे रहे हैं तो आपने वेब डिज़ाइनिंग की स्किल सीखी है। अगर एम थ्री पेपर दे रहे हैं तो आपने पाइथन सीखा सीखा है। और एम फोर का मैं डिस्कस नहीं कर रहा हूँ क्योंकि एम फोर का यूज़ आप तब कर पाते हैं जब आप विस्तृत पैमाने पर पढ़ाई करें कंप्यूटर की। तो ये तीन पेपर में से कोई ना कोई कोई पेपर की तो तैयारी आपने अच्छे से की ही होगी। अब आप क्या करते हैं कि पेपर जैसे ख़त्म हुआ इन सबको उठा के आप अलग रख देंगे और जब आप तीन महीने बाद पलट के देखेंगे तो इनमें से निन्यानवे परसेंट चीज़ें आप भूले रहेंगे। तो ये वक्त है ऐसा कि जब आपको इन स्किल्स को रिफाइन करना है, मतलब अगर आपने एम वन पेपर पढ़ा है तो आपको कोशिश करनी है कि ऑफिशियल क्या यूज़ इसके हो सकते हैं जिससे कोई भी आप प्राइवेट नौकरी के लायक बन जाएं। अब बहुत से लोग कहेंगे मुझे तो प्राइवेट नौकरी नहीं करनी है, वो अलग का मुद्दा है कि आपको नौकरी करनी है या नहीं करनी है, लेकिन अगर आपने वक्त अपना दिया है इस कोर्स को तो आपको ये चाहिए कि आप उसके लायक हैं कि नहीं, ये आप समझिए। तो आपको उस लायक बनना है कि ये कोर्स करने के बाद आपको जॉब मिल सके, समझ में आया? नहीं तो आपका समय देना यहाँ पर वेस्ट हो जाएगा, बर्बाद हो जाएगा। बढ़ रहे हैं अपने दूसरे पेपर की तरफ, तो आप ऐसा समझिए कि आप वेब डिज़ाइनिंग कर पाएँ, इस लायक खुद को बनाइए। सिर्फ स्किल सीखिए, ये मत करिए कि आपने पेपर दे दिया तो उसको आप भूल जाएं। इतनी मेहनत आपने की है उसको बर्बाद मत जाने दीजिए। अगर आप चाहेंगे कहेंगे तो मैं आपको ड्रॉ मैप भी दे दूंगा कि किस तरीके से रोड मैप हो सकता है एक पेपर को पढ़ने के बाद, मतलब एम टू पढ़ लिया तो उससे किस तरीके से आप आगे बढ़ें वेब डिज़ाइनिंग की तरफ, या पाइथन पढ़ लिए तो इंडस्ट्रियल जॉब की तरफ कैसे आगे बढ़ें। अगर ऐसा आप करते हैं और मान लीजिए आप O level में फ़ेल भी हो जाते हैं तो भी आप एक अच्छी नौकरी के लायक बन जाएंगे अगर आपने सही से प्रैक्टिस की तो।
तो अब क्या करना है, आपको इतना करना है कि जो भी पेपर आपने तैयार किया है उसका इंडस्ट्रियल यूज़ कैसा है, उसका ऑफिशियल यूज़ कैसा है, इसको समझना है, इसको ढूंढ के सीखना है। तो आज की वीडियो में इतना ही था कि आप समझ पाएँ कि इस पेपर का उद्देश्य क्या है और आपको अपनी नॉलेज को वेस्ट नहीं होने देना है, ब्रेक नहीं लगने देना है। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो, हमारा कंटेंट आपको अच्छा लगता हो, तो हमारी वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, धन्यवाद।